उत्तर प्रदेश के सोनभद्र के ग्राम पंचायत पिंडारी में बहने वाली बिच्छी नदी ग्रामीणों के लिए अभिश्राप बनकर रह गई है। आपको बता दें कि पिंडारी, नगराज, सतपेड़वा एवं मनहरवा टोले के निवासी 2013 में प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत करोड़ों रुपए के लागत से निर्मित इस मार्ग एवं बिच्छी नदी पर पुलिया निर्माण से फूले नहीं समा रहे थे। ग्रामीण गत छह वर्षों से पुल के टूट जाने के कारण खून के आंसू रोने को विवश है। आलम यह है कि पिंडारी नगराज मनहरवा टोले के ग्रामीण पहले म्योरपुर सीधा 15 किलोमीटर की दूरी तय कर पहुंच जाते थे। अब उन्हें सेवका मोड़ के रास्ते अतिरिक्त 50 किलोमीटर की दूरी तय करके जाना पड़ रहा है। नगराज सतपेड़वा मनहरवा टोले में अब ना तो एम्बुलेंस जा पा रही है और ना ही 100 नंबर पुलिस। गर्भवती महिलाएं जहां प्रसव पीड़ा से तड़पने को विवश होती हैं, वहीं बच्चे विद्यालय जाने के लिए बास-बल्ली के पुल पर जान जोखिम में डालकर गुजरने को विवश रहते हैं। श्रमिक मजदूरी करने नहीं जा पाते तथा तमाम विकास कार्य भी पुल के अभाव में इस टोले तक नहीं पहुंच पाते। ग्रामीण अपनी इस समस्या को सांसद, विधायक, जिला पंचायत अध्यक्ष, जिलाधिकारी, मुख्य विकास अधिकारी तथा मुख्यमंत्री तक दर्जनों बार गुहार लगा चुके हैं तथा सरकारी दावों को छलावा करार देने लगे हैं। ग्राम पंचायत के नगराज पेड़वा एवं मनहरवा की आबादी लगभग तीन हजार की है। अधिकांश अनुजन जाति के लोग यहां निवास करते हैं। ग्रामीण श्याम मनोहर, कैलाश राम, आशीष बनवारी तथा ब्रजनंदन ने बताया कि बिच्छी नदी की समस्या को राष्ट्रीय स्तर पर मीडिया द्वारा कई बार उठाया गया। वहीं ग्रामीणों ने पुलिया निर्माणकर्ता के विरुद्ध जांच एवं कार्यवाही के बावजूद कुछ नहीं किया। ग्राम प्रधान धीरेन्द्र जायसवाल ने बताया कि बतौर ग्राम प्रधान एवं गांव के नागरिक के तौर पर उन्हें अब तक 14 बार तहसील दिवस, जिला अधिकारी एवं मुख्यमंत्री को पत्र लिख हर संभव प्रयास किया है ताकि पुल का निर्माण हो सके, लेकिन इसके परिणाम केवल शून्य। ग्रामीणों ने कहा कि सरकार गरीबों, अभावग्रस्तों की रहनुमा होने का दावा करती है, जबकि हम अभावग्रस्तों की कहीं ना कहीं सुनी नहीं जा रही। ग्रामीणों ने जिलाधिकारी का ध्यान आकृष्ट करते हुए पुल निर्माण कराए जाने की मांग की है। सोनभद्र से संवाददाता पंकज सिंह की रिपोर्ट।
नाम है आपका?
धीरेन्द्र कुमार जायसवाल, ग्राम प्रधान पिंडारी।
ये पुलिया क्यों नहीं बन पा रहा है? क्या समस्या इस पुलिया में आ रही है?
समस्या यह है कि चार साल पहले, पाँच साल पहले पुल टूटा हुआ है, <clears throat> जो कि चार पाँच साल से जिला अधिकारी महोदय और सी डी ओ साहब हम लोग कई बार लिखित दिए, लेकिन इस पुलिया के बारे में आज तक कोई भी नहीं, कोई सुनवाई नहीं हुआ।
अब दिक्कत इस बात का है कि छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे जाते हैं पढ़ने, डिलीवरी हो गया या किसी का तबीयत ख़राब हो गया और 112 नंबर गाड़ी भी नहीं आ पाती है, 108 भी नहीं, 102 भी नहीं। बहुत सारी समस्या हैं जो कि ग्रामीण लोग जब थक गए कि हमारा यहाँ के कोई भी प्रशासन सुनने के तैयार नहीं है तो अपने से गांव वाले मिलजुल कर बांस का पुलिया बनाए जो कि इसमें आते जाते हैं।
आप इस पुलिया के निर्माण के लिए क्या क्या अभी तक किए?
इस पुलिया निर्माण के लिए जिला अधिकारी महोदय अमित कुमार सिंह थे, जो पूर्व में अंकुर लाठर थी आईएएस, उनको और इससे पहले जितने भी आईएएस अधिकारी हमारे जिला अधिकारी महोदय थे, आईडीएम साहब थे, कई बार लिखित हम लोग तहसील दिवस के माध्यम से और डायरेक्ट जिला अधिकारी कार्यालय में जाके लिखित दिए, लेकिन कोई भी आज तक प्रशासन द्वारा कोई सुनवाई नहीं हुआ।
फूलमती।
क्या समस्या है आपका?
अरे पुल का बहुत समस्या है कि डिलीवरी होने में मतलब यहाँ एंबुलेंस नहीं आ पाता है।
अच्छा।
हाँ? कितना आदमी लोग मर रहे हैं, यही डिलीवरी केस में नहीं जा पा रहे हैं, बीमारी से नहीं जा पा रहे हैं। हम लोग मर रहे हैं मनरहवा टोला में। हाँ? इतना बड़ा का कहने कि अधिकारी रहते हुए, नरेंद्र मोदी की रहते हुए हम लोग मर जाएं इसी पुल के वास्ते। डैम आकर खड़ा हुई है और यहाँ कोई बोली देख ही नहीं रहा है, कोई सरकार बन रहा है, हम लोग का हल कर ही नहीं रहे हैं। बताइए, हम लोग मर जा रहे हैं, हम लोग कोई उनका कुछ है ही नहीं है।
इसके बाद ये पुल बरसात में ही धीरे धीरे कटना शुरू हो गया। कई वर्षों से इसकी आवाज़ मीडिया वाले जो बार बार इसका आवाज़ उठाया जा रहे हैं, पत, प्रार्थना पत्र दिया जा रहा है और सरकार की इसमें ध्यान आकर्षित किया जा रहा है, लेकिन इसको गंभीरता से आज तक नहीं लिए। इस पार लगभग पाँच हज़ार की आबादी है जो इस नदी से मात्र एक ही रास्ता है। छोटे बच्चे जो विद्यालय जाते हैं वो भी इसी रास्ते से जाते हैं। डिलीवरी एम्बुलेंस बुलाना होता है तब पर भी नहीं आ पाती है। कोई बड़ा बीमारी हो जाता है, एक सौ आठ करना होता है, उसमें नहीं। हम लोग इस सरकार में बहुत ही सोच बनाए हैं और सरकार सबका साथ सबका विकास कर रही है, लेकिन यहाँ के समस्या का अब किसमें कमी है इसको हम लोग नहीं जान पा रहे हैं। पाँच साल से बहुत भारी समस्या पड़ी हुई है, जो कि बल्ली से बांस से इस पुलिया को बनाकर लोग किसी प्रकार पार हो रहे हैं। और हम कहेंगे कि सरकार इस पर विशेष ध्यान दे और इसको तत्काल बनवाने का काम करे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.